हेलो फ्रेंड, आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम लेके आए हैं चार डेली काम आने वाले टिप्स। तो पहला टिप्स है मेरा इस तरह से प्लास्टिक के बर्तन को लेके जब भी हमारे घर में इस तरह से प्लास्टिक के बर्तन हम डेली साफ़ नहीं कर पाते हैं या खारे पानी की वजह से दाग धब्बे इस तरह से पड़ जाते हैं तो आप क्या करें, इसको एक हार्पिक ले लें और इस तरह से पूरे डिब्बे में लगा दें और जूने की सहायता से आप हल्के हाथों से इस तरह से पूरे में चला दें। जैसे ही आप जूना फिराएँगे, कितने भी गहरे दाग धब्बे हों तुरंत साफ़ होते चले जाएँगे। तो आप इससे बाल्टी या आपके यहाँ कोई भी प्लास्टिक का सामान हो, बहुत कम समय में और कितने भी गंदे हों क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं डिब्बा हमारा क्लीन हो गया है। इसी तरह से हम इसको अंदर भी क्लीन कर देंगे। तो यहाँ पर हमने पूरे डिब्बे में इस तरह से लगा के साफ़ कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिब्बा हमारा साफ़ हो चुका है। तो इस तरह से आप प्लास्टिक के सामान को क्लीन कर सकते हैं। तो अगला टिप्स है हमारा, इस तरह से जब हम डिब्बे में आटा भर के फ्रिज में लगा देते हैं तो होता क्या है, जब हम फ्रिज से आटा निकालते हैं तो कड़ा हो जाता है। तो आप क्या करें, आधा गिलास गुनगुना पानी कर लें और उसको एक कटोरे में डाल लें और उसी में डिब्बा रख दें और पाँच मिनट के लिए प्लेट से अच्छे से कवर कर दें। आटा बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा हमारा सॉफ्ट हो गया है। इसी का दूसरा टिप्स है, इसको आप रोटी वाले डिब्बे में भी पानी गर्म करके रख दें और उसका ढक्कन बंद कर दें, तो इससे भी आपका आटा बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। अगला टिप्स है हमारा प्याज को लेके, जब भी हम प्याज कट करते हैं तो होता क्या है, झाड़ की वजह से हमारे आँखों में आँसू आने लगते हैं। तो आप क्या करें, इसको फ्रीजर में पाँच मिनट के लिए रख दें या फ्रिज ना हो तो आप इसको पानी में भी डाल दें पाँच मिनट के लिए, फिर कट करें तो ये झाड़ की समस्या बिल्कुल भी नहीं होगी। अगला टिप्स है हमारा खल को लेके, जब भी हम इसमें कुछ कूटते हैं तो होता क्या है, बाहर निकलने लगता है। तो आप क्या करें, एक कपड़ा या पन्नी लेके इस तरह से कट कर लें और उसको इसमें पूरी तरह से इस तरह से डाल के कवर कर दें और हाथों से पकड़ लें चारों साइड। इस तरह से आप कोई भी चीज़ कूटेंगे तो बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलेगी।
इसी को लेके एक और हमारा टिप्स है तो जब भी आप कोई भी सामान कूटते हैं तो होता क्या है, आवाज़ आने लगती है तो आप क्या करें, एक तौलिया या कोई भी कपड़ा हो तो उसके नीचे रख लें तो आवाज़ बहुत कम आएगी। तो आपको हमारी ये टिप्स अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और हमें कमेंट करके बताएँ कि हमारे ये टिप्स कैसे लगे।